साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। हमारी आज की साखी का शीर्षक है नाचे भोलेनाथ नचावे श्रीराम। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, भगवान शंकर जी और श्री राम जी में अनन्य प्रेम है। जब जब भगवान पृथ्वी पर अवतरित होते हैं तब तब भोले भंडारी भी अपने आराध्य की मनमोहिनी लीला के दर्शन करने के लिए पृथ्वी पर उपस्थित हो जाते हैं। भगवान शंकर एक अंश से अपने आराध्य श्री राम जी की लीला में सहयोग करते हैं और दूसरे रूप में उनकी लीलाओं को देखकर मन ही मन प्रसन्न होते हैं। एक बार कैलाश पर्वत पर भगवान शंकर जी ने पार्वती से कहा कि जिनके नामों को मैं दिन रात रटता रहता हूँ वे ही मेरे प्रभु अवतार धारण करके संसार में आ रहे हैं। सभी देवता उनके साथ अवतार ग्रहण करके उनकी सेवा करना चाहते हैं। तब मैं ही उससे क्यों वंचित रहूं? मैं भी वहीं चलूं और उनकी सेवा करके अपने युगों की लालसा पूरी करूं। सती जी ने कुछ सोचकर कहा कि भगवान का अवतार रावण को मारने के लिए हो रहा है और रावण आपका अनन्य भगत है। उसने अपने सिरों को काट कर आपको अर्पित किया है। ऐसी स्थिति में आप उसे मारने के कार्य में कैसे सहयोग कर सकते हैं? भगवान शंकर जी ने हंसते हुए कहा, जैसे रावण ने मेरी भक्ति की है वैसे ही उसने मेरे एक अंश की अवहेलना भी की है। मैं ग्यारह स्वरूपों में रहता हूँ। जब उसने अपने दस सर अर्पित करके मेरी पूजा की थी तो वे एक अंश को बिना पूजा किए ही छोड़ दिया था। अब मैं उसी अंश से उसके विरुद्ध युद्ध करके अपने प्रभु की सेवा कर सकता हूँ। मैंने वायु देवता के द्वारा अंजना के गर्भ से अवतार लेने का निश्चय किया है। साध संगत जी, इस प्रकार से ग्यारहवें रुद्र ही हनुमान जी के रूप में अवतरित हुए। दास्य भक्ति का रस चखने के लिए शंकर जी बन गए हनुमान। भगवान सदाशिव ने केवल सती का शरीर का त्याग नहीं किया, वरन श्री राम जी की सेवा के लिए स्वयं के शरीर का भी त्याग कर दिया। वानर रूप हनुमान बनकर भगवान शंकर जी ने श्री राम जी व उनके परिवार की ऐसी सेवा की आज भी कर रहे हैं और भविष्य में भी अनंत काल तक करते रहेंगे कि सभी को उन्होंने अपना ऋणी बना लिया। साध संगत जी, जब श्री राम जी ने दशरथ नंदन के रूप में कौशल्या के अंक में जन्म लिया तो अयोध्या के जन जन में उत्साह छा गया। अयोध्यापुरी में नित नूतन महोत्सव होने लगे। अतः अतिथियों का सैलाब अयोध्या की ओर उमड़ पड़ा।
श्री राम लल्ला के दर्शन के लिए भोले भंडारी सहित विभिन्न देवता अवध में आ गए। ब्रह्मादि देवता तो भगवान का दर्शन स्तुति करके वापस लौट गए, किंतु शंकर जी का मन अपने आराध्य श्री राम जी की शिशु क्रीड़ा की झांकी में ऐसा उलझा कि वे अवध की गलियों में विविध वेश बनाकर घूमने लगे। कभी वे राजा दशरथ के राजद्वार पर प्रभु गुण गाने वाले गायक के रूप में, तो कभी भिक्षा मांगने वाले साधु के रूप में उपस्थित हो जाते थे। कभी भगवान के अवतारों की कथा सुनाने के बहाने प्रकांड विद्वान बनकर राजमहल में पहुंच जाते और वे काक भूषुंडी जी के साथ बहुत समय तक अयोध्या की गली में घूम घूम कर आनंद लूटते रहे। एक दिन शंकर जी काक भूषुंडी को बालक बनाकर और स्वयं त्रिकालदर्शी वृद्ध ज्योतिषी का वेश धारण कर शिशुओं को फलादेश बताने के बहाने अयोध्या के रनिवास में प्रवेश कर गए। अब माता कौशल्या ने जैसे ही शिशु श्री राम जी को उन ज्योतिषी की गोद में बिठाया तो शंकर जी का रोम रोम पुलकित हो गया। वे बालक का हाथ देखने के बहाने कभी उनके कोमल कर कमलों को सहलाते, कभी अपनी जटाओं से उनके रक्ताभ तलवों को थपथपाते और देवताओं के लिए भी दुर्लभ उन चरण कमलों का दर्शन करके परमानंद में निमग्न हो जाते। इस प्रकार कभी वे अपने आराध्या का हाथ देखते, कभी सहलाते, कभी चरणों को देखते, कभी उन्हें गोद में सहलाते। साध संगत जी, अब दशरथ नंदन श्री राम भाइयों सहित पैदल चलने लगे। फिर वे एक ही जगह कैसे रह सकते थे? जिधर मन आए उधर ही राजमहल के द्वार तक दौड़ लगाने लगे। एक बार उमापति भगवान शंकर जी मदारी के वेश में डमरू बजाते हुए अवध के राजमहल के द्वार पर पहुंचे। उनके साथ नाचने वाला एक सुंदर बंदर भी था। मदारी और बंदर का खेल देखने के लिए राजमहल के द्वार पर भीड़ जमा हो गई। डमरू की आवाज सुनकर श्री राम सहित चारों भाई भी महल के द्वार पर आ गए। तभी मदारी ने जोर से डमरू बजाया और बंदर ने श्री राम जी को देखकर दोनों हाथ जोड़ लिए। ये देखकर सभी भाइयों सहित श्री राम जी हंसने लगे। मदारी तो जैसे निहाल हो गया, वह भी जोर से डमरू बजाने लगा। डमरू की आवाज के साथ बंदर भी ठुमक ठुमक कर नाचने लगा। साध संगत जी, नाचने और नचाने वाले दोनों ही भगवान शंकर। भगवान शंकर एक अंश से वानर रूप में अपने आराध्य के सामने नाच रहे थे और दूसरे अंश से स्वयं ही मदारी बनकर अपने आप को नचा रहे थे। संपूर्ण सृष्टि को नचाने वाले कौशल्या नंदन श्री राम नाच से मुग्ध होकर हाथ से ताली बजाकर प्रसन्न हो रहे थे।
अब भगवान ने लीला की। शिशु राम मचल उठे कि मुझे ये वानर चाहिए। मदारी तो चाहता ही ये था। अपने आराध्य के चरणों में रहने की अभिलाषा लेकर ही उसने वानर रूप धरा था। अब महाराज दशरथ के पुत्र की कामना अधूरी कैसे रहती? अब उस वानर की डोर कौशल्या नंदन के हाथों में थी। तो अब तक तो भोलेनाथ बंदर के रूप में अपने आप को नचा रहे थे, परंतु अब वह स्वयं नाच रहे थे और नचाने वाले थे प्रभु श्री राम। बंदर के सुख और आनंद की सीमा न थी। अब मदारी अदृश्य हो गया। शायद अपनी समाधि अवस्था में अपने आराध्या का दर्शन करने के लिए कैलाश पर्वत चला गया था। हनुमान जी को अपने स्वामी के समीप रहने का मौका मिल गया। अब वे श्री राम जी को जैसे सुख मिले, उनका मनोरंजन हो वही करते। इस प्रकार से कई वर्ष क्षण में ही बीत गए। अब एक दिन महर्षि विश्वामित्र श्री राम जी को वन में ले जाने के लिए आए, तब श्री राम जी ने हनुमान जी को एकांत में ले जाकर कहा कि मेरे सखा हनुमान, मेरे पृथ्वी पर अवतरित होने का प्रमुख कार्य अब शुरू होने वाला है। अब मैं रावण का वध करके पृथ्वी पर धर्म की स्थापना करूंगा और इसमें मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। इसीलिए तुम ऋष्यमूक पर्वत पर जाकर सुग्रीव से मित्रता कर लो। थोड़े ही दिन में मैं वहां आऊंगा। वहां तुम मुझसे सुग्रीव की मित्रता करवा कर वानर भालुओं के साथ मेरे अवतार कार्य में मेरी मदद करना। हनुमान जी अपने आराध्य से दूर होना नहीं चाहते थे, किंतु भगवान की आज्ञा का पालन करने के लिए वो भरे मन से चल दिए। साध संगत जी, यही राम काज है और इसी कार्य में सहायक होने के कारण हनुमान जी पूज्य हैं। तो इस प्रकार से भगवान शंकर ने कभी देव रूप से, कभी मनुष्य रूप से और कभी वानर रूप हनुमान जी के रूप में प्रभु श्री राम जी की सेवा की और उपासकों के सामने अपने आराध्य की किस प्रकार सेवा की जाती है, किस प्रकार उन्हें प्राप्त किया जाता है, इसका उदाहरण भी प्रस्तुत किया। साध संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर से मुलाकात ज़रूर होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.